नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। Pre BEd pre DElEd की प्रवेश परीक्षाओं में शिक्षण अभिरुचि से 30 प्रश्न पूछे जाते हैं, उसी के संबंध में वीडियो लगातार बनाया जा रहा है। ऑलरेडी इसका पार्ट 1 अपलोडेड है, उसे भी देख सकते हैं। वहाँ 1 से 15 तक के क्वेश्चंस बताए गए थे, यहाँ पे आगे बताया जा रहा है। तो किस तरह के प्रश्न आते हैं और किस तरह से आप 30 में 30 ला सकते हैं या फिर ज़्यादा से ज़्यादा अंक ला सकते हैं, क्योंकि सर्वाधिक अंक 30 में से 30 इसी खंड में से आएगा, अर्थात शिक्षण अभिरुचि टॉपिक से आएगा। टोटल 100 नंबर के पेपर में से 30 नंबर के प्रश्न इसी टॉपिक से आएगा। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या है आगे। अध्यापक की कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है परीक्षा फल के अनुसार पदोन्नति देकर, कड़े स्कूल प्रशासन द्वारा अध्यापक के कार्यों की सराहना करके, अच्छा वेतन देकर। क्या रख, क्या लगता है आपको कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? इसका राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी है इसका राइट आंसर। अध्यापक के कार्यों की सराहना करके अध्यापक की कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। समझ आ रहा है प्रश्न और उत्तर? परीक्षा फल के अनुसार पदोन्नति देकर, ठीक है, ये भी सही लग रहा है। कड़े स्कूल प्रशासन द्वारा, ठीक है, रखा भी जाता है कहीं कहीं, अच्छा वेतन देकर, ये भी ठीक है। लेकिन सबसे उचित आंसर जो है वो है ऑप्शन सी, इसलिए ऑप्शन सी ही राइट आंसर है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है, महिलाओं के लिए, पिछड़ों के लिए, बालकों के लिए, ए और बी दोनों। तो एक चीज़ ध्यान रखना है, यहाँ पे बालकों का मतलब विद्यार्थी से है, जिसमें बालक और बालिका दोनों आते हैं, ठीक, सभी बालक बालिका सभी आते हैं। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, क्या लगता है? तो महिलाओं के लिए, पिछड़ों के लिए, बालकों के लिए, ए और बी दोनों। तो शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है। शिक्षा जो है शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है, महिलाओं के लिए बोल रहा है, पिछड़ों के लिए, बालकों के लिए शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए और बी। ठीक है, ए और बी है, महिलाओं के लिए है, शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है और पिछड़ों के लिए है। तो उचित आंसर ये है, ठीक है, ए और बी दोनों, मतलब कि ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर माना जाएगा। ठीक है, इस तरह के प्रश्न थोड़े कंफ्यूजिंग रहते हैं, लेकिन इस तरह का आ गया तो आपको ए और बी दोनों में गोला करना है।
अगला प्रश्न है, भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है सरकार की रोजगारी के लिए ठोस नीति का ना होना, शिक्षा का व्यापार व्यापक प्रसार, शिक्षा का व्यापक प्रसार, उद्देश्यहीन शिक्षा, घटिया स्तर की शिक्षा। क्या लगता है क्या राइट आंसर होना चाहिए आपको? इसका जो राइट आंसर है वो है उद्देश्यहीन शिक्षा, ये ठीक है। शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण इन चारों में से ऑप्शन सी को ही माना जाएगा। इसको तो आप मान ही नहीं सकते, ठीक है। और शिक्षा का व्यापक प्रसार ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये तो व्यापक प्रसार होने से बेरोजगारी थोड़ी बढ़ेगा, ये तो अच्छी चीज़ है। तो ये यहाँ पे आंसर नहीं होगा। यहाँ पे कारण पूछा है बेरोजगारी का, तो घटिया स्तर की शिक्षा भी कह सकते हैं, लेकिन बेस्ट आंसर है, सबसे उचित वो है ऑप्शन सी, उद्देश्यहीन शिक्षा। तो इस तरह के प्रश्न आएंगे तो आपको खुद से सोच के आंसर ढूंढना है। अगला प्रश्न है, हमें शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए क्योंकि शिक्षा व्यक्ति को विद्वान बनाती है, व्यक्ति को स्वावलंबी बनाती है, व्यक्ति को अर्थोपार्जन योग्य बनाती है। अर्थोपार्जन मतलब पैसा कमाना, ठीक है, ये सभी। तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए, क्या लगता है आपको? हमें शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए क्योंकि शिक्षा व्यक्ति को विद्वान बनाती है, व्यक्ति को स्वावलंबी बनाती है, व्यक्ति को अर्थोपार्जन योग्य बनाती है, ये सभी। तो भाई हाँ, विद्वान तो बनाती है, व्यक्ति को स्वावलंबी भी बनाती है, स्वावलंबी मतलब आत्मनिर्भर समझ लीजिए, और अर्थोपार्जन योग्य बनाती है। तो ऑप्शन डी इसका जो है वो है सही आंसर, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। ठीक, अगला वीडियो देखते हैं। किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना गया है? प्रभुत्ववादी, सभी का मिला जुला रूप, लोकतांत्रिक, प्रयोजनवादी। राइट आंसर क्या होना चाहिए इसका? ठीक है, किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना जाएगा इन चारों में? तो ऑप्शन सी लोकतांत्रिक सबसे उत्तम माना जाएगा। प्रभुत्ववादी ये नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता, मतलब इसमें किसी एक का प्रभुत्व हो, तानाशाही जैसा वैसा नहीं, सभी का मिला जुला रूप ये कह सकते हैं, प्रयोजनवादी कह सकते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट आंसर है लोकतांत्रिक। तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा? लोकतांत्रिक। अगला देखते हैं, अभिभावक मुलाकात दिवस की सबसे अधिक आवश्यकता पड़ती है प्राइमरी कक्षाओं में, माध्यमिक या मिडिल कक्षाओं में, सेकेंडरी कक्षाओं में, कॉलेजों में। सही आंसर क्या होना चाहिए इसका? अभिभावक मुलाकात दिवस की सबसे अधिक आवश्यकता पड़ती है प्राइमरी कक्षाओं में, एक से पाँच के लिए जो छोटे बच्चे होते हैं तो वहाँ पे अभिभावक मुलाकात दिवस की सबसे अधिक आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं। ठीक, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान का लक्ष्य होना चाहिए। प्राइमरी एवं प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार, नगरीय सुख सुविधाओं का विस्तार, उच्च शिक्षा का प्रसार, ये सभी। सही आंसर क्या होना चाहिए, क्या लगता है आपको? आप भी कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर लिख सकते हैं। और अंत में ये भी बताइए कि आपके कितने में से कितने सही हुए। तो यहाँ पे सही आंसर जो है वो है प्राइमरी एवं प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार। ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान का लक्ष्य होना चाहिए प्राइमरी एवं प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार, क्योंकि प्रौढ़ शिक्षा जो है वो है जो बुजुर्ग हैं उनको भी शिक्षित करना। नगरीय सुख सुविधाओं का विस्तार नहीं, नहीं ये नहीं होगा। उच्च शिक्षा का प्रसार, ये सभी। तो बेस्ट आंसर जो है वो है ऑप्शन ए। ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी, ये सभी में सब आ सकते हैं, लेकिन ए जो है वो इसका सबसे उचित आंसर है। अगला प्रश्न है, प्रधानाचार्य अपने अध्यापकों से आशा करता है समर्पण एवं निष्ठा की, आज्ञा पालन भाव की, योग्यता एवं ज्ञान की, ये सभी। क्या होना चाहिए इसका सही आंसर? प्रधानाचार्य हेडमास्टर अपने अध्यापकों से आशा करता है समर्पण एवं निष्ठा की, आज्ञा पालन भाव की, योग्यता एवं ज्ञान की, ये सभी। राइट आंसर है ये सभी, ये सभी की वो आशा करता है। अगला हमारा प्रश्न है, अभिभावक अपने बालकों के लिए अध्यापकों से आशा करते हैं। अभिभावक, अभिभावक का मतलब पता है आपको, पालक, माता पिता। निष्पक्ष व्यवहार की, सहानुभूति एवं प्रेम की, योग्यता एवं ज्ञान की, ए और बी दोनों। सही आंसर क्या हो सकता है, आपको क्या लगता है? बालकों के लिए अध्यापकों से आशा करते हैं निष्पक्ष व्यवहार की, सहानुभूति एवं प्रेम की। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन के आधार पे राइट आंसर ए और बी दोनों। योग्यता एवं ज्ञान की भी अपेक्षा करेंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ ऑप्शन ऐसा दिया है तो ए और बी आपको चुनना है, मतलब कि ऑप्शन डी। यदि आपसे किसी गंभीर विषय पर भाषण देने के लिए कहा जाए तो आप इस विषय पर मित्रों से सलाह लेंगे, स्पष्ट मना कर देंगे, सहर्ष तैयार हो जाएंगे, कुछ देर का समय मांगेंगे। सही आंसर क्या हो सकता है? तो इसका जो सही आंसर क्या होना चाहिए, आपको क्या लगता है? यदि आपसे किसी गंभीर विषय में भाषण देने के लिए कहा जाए तो आप इस विषय पर मित्रों से सलाह लेंगे, स्पष्ट मना कर देंगे, सहस्र तैयार हो जाएंगे, कुछ देर का समय लेंगे। राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन सी, सहस्र तैयार हो जाएंगे। ओके, अगला प्रश्न है, आज के वैज्ञानिक युग में छात्रों को आध्यात्मिकता का ज्ञान देना पिछड़ापन है, आवश्यक है, अनावश्यक है, असंभव है। आध्यात्मिकता समझ आ रहा है, जैसे पूजा पाठ किया जाता है, ये सब आध्यात्मिकता है, ठीक है, पारंपरिक चीज़ों की बातें, ठीक, ये सब आध्यात्मिकता है। तो इसका सही आंसर क्या हो सकता है? इसका सही आंसर है आवश्यक है। वैज्ञानिक युग में छात्रों को आध्यात्मिकता का ज्ञान देना भी आवश्यक है। पिछड़ापन नहीं बोल सकते, अनावश्यक नहीं बोल सकते, असंभव भी नहीं बोल सकते, आवश्यक इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न है, विद्यालय के सभी कार्यक्रमों में भाग लेना चाहिए क्योंकि इससे सीखने का अवसर मिलता है, व्यक्तित्व का विकास होता है, आत्मविश्वास के विकास में सहायता मिलती है, ये सभी। तो बहुत आसान प्रश्न है, सभी कार्यक्रमों में भाग लेना चाहिए क्योंकि इससे ये सभी सीखने का अवसर मिलता है, व्यक्तित्व का विकास होता है, आत्मविश्वास के विकास में सहायता मिलती है। तो ये सभी इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, किसी भी विषय वस्तु को छात्रों को सरलता से सिखाने के लिए अध्यापक का सर्वप्रथम गुण होना चाहिए आत्मविश्वास, विषय वस्तु का ज्ञान, प्रभावी अभिव्यक्ति, सहृदयता। तो सही आंसर क्या लगता है आपको? आप भी सोचिए सही आंसर क्या होना चाहिए। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, प्रभावी व्यक्तित्व। वैसे तो आत्मविश्वास भी सही है, विषय वस्तु का ज्ञान भी सही है, सहृदयता भी सही है, लेकिन उचित, सबसे उचित आंसर प्रभावी अभिव्यक्ति। किसी भी विषय वस्तु छात्रों को सरलता से सिखाने के लिए अध्यापक का सर्वप्रथम गुण होना चाहिए प्रभावी अभिव्यक्ति। समझ आ रहा है, जैसे नॉलेज है लेकिन प्रभावी ढंग से अभिव्यक्त नहीं हो पाएगा तो वो उतना वैल्यूएबल नहीं रहेगा, लेकिन प्रभावी अभिव्यक्ति ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो सर्वप्रथम गुण सी, बाकी ए बी डी भी सही है लेकिन सी सबसे उचित आंसर है, इसलिए सी इसका आंसर है। अगला हमारा प्रश्न है, विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य होता है छात्राओं को किसी कार्य में लगाना, शरीर को हष्ट-पुष्ट बनाना, प्रतियोगी खेलों के लिए तैयारी करना, बालक का सर्वांगीण विकास। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न और सरल प्रश्न है। सही आंसर क्या लगता है आपको? बालक का सर्वांगीण विकास। सर्वांगीण मतलब सभी चीज़ों में, सर्व सभी चीज़ों में विकास। छात्राओं को किसी कार्य में लगाना, शरीर को हष्ट-पुष्ट बनाना, खेलों के लिए तैयारी करना, तो ये सब भी है, लेकिन सबसे उचित यहाँ पे ऑप्शन दे दिया है तो इसको ही चुनना है। सर्वांगीण में ये सब भी आ गया, किसी कार्य में लगाना, हष्ट-पुष्ट करना, खेलों के लिए तैयार करना, सर्वांगीण सर्व, सर्व मतलब सभी, सभी गुणों का विकास, ठीक है। तो ये है ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। अगला हमारा प्रश्न है कि एक छात्र की दृष्टि से विद्यालय में छात्र संघ संगठन के बारे में आपकी धारणा है, इनसे कोई लाभ नहीं है। विद्यालय में दादागिरी फैलती है, शिक्षकों के अन्यायों के विरुद्ध लड़ने का एक साधन है, छात्रों में नेतृत्व की भावना बढ़ती है। आप बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए। बहुत अच्छा प्रश्न है और इसका आंसर है छात्रों में नेतृत्व की भावना बढ़ती है। स्कूलों में भी कैप्टन, वाइस कैप्टन, कुछ कुछ पद बच्चों को दिया जाता है और ये सब क्या है, नेतृत्व की भावना बढ़ती है, क्योंकि यही बच्चे आगे जाके विधायक, सांसद या राजनीति में भी जाएंगे। हर कोई इंजीनियर या डॉक्टर तो नहीं बनेगा, कोई ना कोई तो विधायक भी बनेगा। तो आप कॉलेज में तो आपने अक्सर देखा ही होगा कि छात्रों का संगठन देखने को मिलेगा, बाकायदा अध्यक्ष होंगे, सचिव होंगे, सब कुछ होता है। और स्कूल स्तर में भी शुरू से ही कप्तान, उपकप्तान जैसे पद दिया जाता है। डी एड बी एड भी आप करेंगे तो वहाँ भी बाकायदा अध्यक्ष, सचिव, खेल मंत्री और मीडिया प्रभारी, इस तरह के पद बना के पद दिया जाता है ट्रेनिस को। वीडियो यहाँ समाप्त होता है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन को दबाइए, फिर बेल आइकन दिखेगा उसे दबाइए ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। धन्यवाद।